इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। मैं हूं आलोक। जैसा कि आप सब जानते हैं कि INS Kavaratti अभी हाल ही में Indian Navy में शामिल हुई है, लेकिन मुझे जानकारी मिली है कि इसमें एक बड़ी कमजोरी है। क्या है यह कमजोरी और कैसे इस कमजोरी को दूर किया जा सकता है, इसकी सारी डिटेल आपको बताऊंगा। साथ ही यह भी आपको बताऊंगा कि इसके नेवी में शामिल होने से कितना बड़ा फायदा हमारी नेवी को हुआ है।
INS Kavaratti एक stealth anti submarine warfare corvette है, यानी इसका इस्तेमाल पनडुब्बियों के खिलाफ जंग में किया जाएगा। ये कमोर्ता क्लास की कॉर्वेट है और ऐसी ही तीन और कॉर्वेट पहले ही नेवी में शामिल की जा चुकी हैं। आईएनएस कमोर्ता जो 2014 में कमीशन हुई, 2016 में आईएनएस कदमत को कमीशन किया गया और आईएनएस किल्तन 2017 में कमीशन हुई।
यानी पहली कमोर्ता क्लास की कॉर्वेट को Indian Navy में शामिल हुए छह साल बीत चुके हैं और उसके बाद तीन और इसी क्लास की कॉर्वेट शामिल भी हो चुकी हैं, लेकिन जो पहले में कमजोरी थी वो कमजोरी अभी भी बनी हुई है। लेकिन उस पर बाद में बात करेंगे। पहले बात करते हैं इसके डिजाइन की, इसके इतिहास की, और ये जानने की कोशिश करते हैं कि इसकी शुरुआत क्यों और कैसे हुई। इसकी शुरुआत हुई प्रोजेक्ट 28 के जरिए।
कमोर्ता क्लास की आखिरी कॉर्वेट यानी INS Kavaratti का निर्माण Garden Reach Ship Builders and Engineers ने किया है। इसकी शुरुआत जनवरी 2012 में हुई थी। मई 2015 में इसे लॉन्च कर दिया गया था। इसी साल यानी फरवरी 2020 में इसका सी ट्रायल पूरा हुआ और 22 अक्टूबर को विशाखापत्तनम में इसे कमीशन किया गया।
कमोर्ता क्लास की चार कॉर्वेट को बनाने का काम पूरा हो गया है और इसी के साथ पूरा हो गया है प्रोजेक्ट 28। इसका जो नाम रखा गया करवती, यह नाम रखा गया है हमारे केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप की राजधानी करवती के नाम पर। लेकिन इस प्रोजेक्ट ने हमारे देश को गर्व करने के लिए एक बड़ा उदाहरण दिया है। वो इसलिए क्योंकि 90% यह कॉर्वेट स्वदेशी है और इसमें करीब 1700 करोड़ रुपए का खर्च आया है। इसका स्टेल्थ डिजाइन है जो हमारा स्वदेशी है और ये रडार पर भी बहुत कम आएगा और इसकी वजह से नेवी की ताकत कई गुना बढ़ गई है।
इसे बुरे से बुरे हालात में लड़ने के लिए बनाया गया है। न्यूक्लियर हमला हो, बायोलॉजिकल हमला हो या फिर केमिकल हमला, इन सब में यह लड़ने के लिए हमेशा तैयार रहेगी। इसमें कुल 123 लोगों का क्रू रह सकता है, जिसमें 17 ऑफिसर हैं और 106 सेलर्स हैं। इसकी लंबाई तीन सौ अट्ठावन फीट है और चौड़ाई है 42 फीट और इसकी डिस्प्लेसमेंट है 300 टन। इसे बेहद उन्नत कार्बन फाइबर कंपोजिट से बनाया गया है, जिसकी वजह से इसके रडार सिग्नेचर बेहद कम है, यानी दुश्मन की पनडुब्बियों के रडार को इसे डिटेक्ट करने में बेहद मुश्किल होगी। और साथ ही कार्बन फाइबर कंपोजिट मटेरियल से बने होने की वजह से यह हल्का भी है, परंपरागत कॉर्वेट से बेहद मजबूत भी है और बेहद तेज भी है, जिससे इसे मनूवर करना बहुत ज्यादा आसान है। इसमें चार pile stick 12 P A six S T C diesel engine लगे हैं, जो 3888 किलोवाट की ताकत पैदा करते हैं, जिसमें इसे 25 नॉट्स यानी 46 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से समंदर की लहरों पर सवारी करने की आजादी मिलती है। इसकी रेंज है 5550 किलोमीटर।
जो पिछली INS Kavaratti थी वो अर्नाला क्लास की कॉर्वेट थी और उसने इकहत्तर की जंग में एक बेहद अहम भूमिका निभाई थी। ऑपरेशन ट्राइडेंट तो याद होगा आपको, कराची पोर्ट के लिए जो हमने, हमारी नेवी ने जो ऑपरेशन किया था, उसमें इसकी बहुत बड़ी भूमिका थी। और उस INS Kavaratti को 1986 में डीकमीशन कर दिया गया। अब 2020, मतलब अब तक 2020 यानी कि 34 साल बाद INS Kavaratti एक बार फिर भारत के समंदर की लहरों पर उतर चुकी है।
Indian Navy को एंटी सबमरीन वॉरफेयर के लिए ऐसे कॉर्वेट की बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि आप जानते ही हैं कि इस वक्त चीन का पनडुब्बियों का जो बेड़ा है वो बहुत बड़ा है। उसे काउंटर करने के लिए भारतीय नेवी के एंटी सबमरीन वॉरफेयर को बहुत ज्यादा मजबूत होना चाहिए। इसी खतरे को देखते हुए INS Kavaratti सहित चार स्टेल्थ कॉर्वेट का निर्माण किया गया। खतरा सिर्फ चीन से नहीं है, बल्कि पाकिस्तानी नेवी भी अपने सबमरीन बेड़े को और ज्यादा बड़ा करने में जुटी है। इसमें चीन उसकी मदद कर रहा है। Global Fire Power इंडेक्स 2020 के मुताबिक चीन के पास इस वक्त चौहत्तर पनडुब्बियां हैं, वहीं पाकिस्तान के पास आठ हैं और भारत के पास सिर्फ 16 पनडुब्बियां हैं।
अब चूंकि भारत जो है वो तीन तरफ से समंदर से घिरा हुआ है, तो जाहिर सी बात है कि भारत के नेवी को मजबूत होना होगा, एंटी सबमरीन वॉरफेयर को मजबूत करना होगा और सबसे बड़ी बात, पनडुब्बियों की संख्या बढ़ानी होगी, जिस पर काम किया जा रहा है और निकट भविष्य में और भी कई पनडुब्बियां हमारे बेड़े में शामिल हो जाएंगी। लेकिन अब मैं आपको बताता हूं इस जो INS Kavaratti जो कॉर्वेट है इसकी दूसरी क्षमताओं के बारे में। सबसे पहले बात इसमें लगे रडार और सेंसर्स की।
इसमें रेवती सेंट्रल एक्विजिशन रडार लगा है, जिसे डीआरडीओ ने विकसित किया है। इसकी रेंज है 200 किलोमीटर और एक साथ 150 से ज्यादा टारगेट्स को यह ट्रैक कर सकता है। 18 किलोमीटर की ऊंचाई तक के किसी भी टारगेट का इसके निगाहों से बचना नामुमकिन है। यही नहीं, लो एल्टीट्यूड यानी काफी नीचे उड़ रहे लक्ष्यों को भी यह ट्रैक कर सकता है। इसकी सबसे बड़ी खूबी यह है कि यह तीन मैक से भी ज्यादा तेज गति से उड़ रहे जेट्स को भी ट्रैक करने में सक्षम है। इसमें E L M two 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 one S T G R यानी सर्च ट्रैक एंड गाइडेंस और गनरी फायर कंट्रोल रडार भी लगा है। ये एक्स और के बैंड पर ऑपरेट करता है। इसमें डुअल बैंड है, जिसकी वजह से ट्रैकिंग की सटीकता बहुत ज्यादा है। कॉर्वेट में लगी गन्स के फायर कंट्रोल के लिए बीईएल शिकारी को इंस्टॉल किया गया है। वहीं पनडुब्बियों का पता लगाने के लिए एनपीओएल हमसा यानी हल माउंटेड सोनार एरे लगाया गया है। साथ ही इसमें bomber electronic warfare suite BEL Ajanta भी लगाया गया है, जिससे हमला होने की सूरत में काउंटर मेजर्स लिए जा सकें। रक्षात्मक प्रणालियों में कवच डिकॉय और संकेत का भी इस्तेमाल किया गया है।
यही नहीं, इसमें जिस कम्युनिकेशन ग्रिड का इस्तेमाल किया गया है वो है gigabit ethernet based integrated data network है और इसे फाइबर ऑप्टिक्स के जाल के जरिए पूरे जहाज के साथ जोड़ दिया गया है। फाइबर ऑप्टिक होने का फायदा यह है कि इससे इसकी स्पीड तेज है और जो डेटा आता है वो डेटा प्रोसेस होने में बहुत ही कम टाइम लगता है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसमें लगे हथियारों की।
इसमें एक ऑटो मिलारा एसआरजीएम यानी सुपर रैपिड गन माउंट लगा है। ये इटली की गन है जिसे रिमोट कंट्रोल से चलाया जाता है। अंडर लाइसेंस भारत में इसका निर्माण बीएचईएल करती है, जिसमें छिहत्तर दशमलव दो एम एम के गोलों का इस्तेमाल किया जाता है। सुपर रैपिड मोड में ये 120 गोले पर मिनट दाग सकती है। गोले की वैरायटी के हिसाब से इसकी रेंज 16 किलोमीटर से लेकर 40 किलोमीटर तक की है। इसमें दो A K six thirty M close in weapon system लगा है। रूस की ये गन शॉर्ट रेंज लड़ाइयों में इस्तेमाल की जाती है। इसमें 30 एम एम की गोलियों का इस्तेमाल होता है। रेट ऑफ फायर 5000 राउंड्स पर मिनट है। आसमान में टारगेट के लिए इसकी रेंज 4 किलोमीटर है, जबकि समंदर के टारगेट के लिए रेंज 5 किलोमीटर है। इसके अलावा इसमें दो R B U six thousand anti submarine rocket launcher भी लगे हैं। इससे फायर होने वाले रॉकेट्स पानी के भीतर करीब 1 किलोमीटर तक मार कर सकते हैं। मतलब इनका इस्तेमाल तब किया जाता है जब पनडुब्बी बिल्कुल करीब आ जाती है, यानी शॉर्ट रेंज पर। लंबी दूरी पर मौजूद पनडुब्बियों को मार गिराने के लिए इसमें दो टॉर्पीडो ट्यूब्स भी लगे हैं। एक ट्यूब में 3 टॉर्पीडो होते हैं, यानी कुल 6 टॉर्पीडो INS Kavaratti पर मौजूद हैं।
अब आते हैं उस कमजोरी पर जिसका जिक्र मैंने किया था वीडियो की शुरुआत में। लेकिन उससे पहले एक बेहद अहम बात, अगर आपने अभी तक Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज दाईं तरफ जो लाल बटन दिख रहा है उस पर क्लिक कर दें और साथ ही बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे हमारे हर नए वीडियो की जानकारी आपको फौरन मिल जाए। और जो पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं उनको मैं बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं। अपना प्यार और सपोर्ट यूं ही आगे देते रहें। तो INS Kavaratti सहित जो हमारी चारों एंटी सबमरीन कॉर्वेट हैं, उनकी सबसे बड़ी कमजोरी है एक full proof air defence system का ना होना। और इसमें सरफेस टू एयर मिसाइल एक बड़ी भूमिका निभाती हैं, जो कि इन चारों ही शिप पर नहीं है, और ये बड़ी कमजोरी है।
बड़ी कमजोरी इसलिए क्योंकि युद्ध के तरीके बदल रहे हैं और इसकी वजह से खतरे भी बढ़ गए हैं। ड्रोन से अटैक करने की संख्या जिस तरह बढ़ रही है, उससे बचने के लिए इस तरह के कॉर्वेट पर सरफेस टू एयर मिसाइलों का होना बहुत लाजमी है। वैसे तो INS Kavaratti सहित चारों ही एंटी सबमरीन कॉर्वेट को तैयार इसी हिसाब से किया गया है कि उसमें सरफेस टू एयर मिसाइलें लगाई जा सकें। अब वो मिसाइलें कौन सी होंगी ये अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है। INS Kavaratti को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि उनमें 16 बराक मिसाइलों को लगाया जा सकता है।
लेकिन अभी इस पर फैसला नहीं हुआ है। नेवी ने पिछले साल ही एसआर सैम यानी short range surface to air मिसाइलों की खरीद के लिए रिक्वेस्ट ऑफ प्रपोजल निकाला है, जिसके तहत करीब डेढ़ सौ मिसाइलें खरीदे जाने की योजना है।
दरअसल इसकी जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि यूरोपियन डिफेंस कंपनी एमबीडीए और डीआरडीओ संयुक्त मैत्री एसआर सैम प्रोजेक्ट बना रहे थे और ये प्रोजेक्ट कामयाब नहीं हुआ। 2007 में इस प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी। 2013 में भारत और फ्रांस के बीच एमओयू भी साइन हुआ, लेकिन बात आगे नहीं बढ़ी और ये डिब्बे में चला गया।
नेवी द्वारा आरएफपी इशू किए जाने के बाद एमबीडीए ने अपने सी सेप्टर मिसाइल को ऑफर किया है। इसके तहत वो एलएनटी के साथ मिलकर मेक इन India के तहत भारत में ही इस मिसाइल को बनाएगी। राफेल फाइटर जेट्स में एमबीडीए की ही डीप स्ट्राइक मिसाइल स्काल्प और Meteor air to air missile इस्तेमाल किए जा रहे हैं। Sea Ceptor next generation ship based all weather air defence weapon system है। ये किसी भी शिप को सभी प्रकार के एयर थ्रेट से सुरक्षा प्रदान करती है। इसका वजन निन्यानवे किलो है, तीन दशमलव दो मीटर लंबी होती है, एक सौ छियासठ एम एम मोटाई है, पच्चीस किलोमीटर तक इसकी रेंज है और ये सुपरसोनिक मिसाइल है। इसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि इन मिसाइलों को उन जहाजों पर भी लगाया जा सकता है जो किसी और फायर कंट्रोल सिस्टम का इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी यह मिसाइल बहुत फ्लेक्सिबल है।
अब नेवी को यह तय करना है कि उसे सी सेप्टर मिसाइल ही चाहिए या कोई और मिसाइल चाहिए, क्योंकि इस बिड में कई और कंपनियां भी रेस में हैं जिस पर नेवी फैसला लेगी। तो इसके साथ ही उम्मीद यह है कि जो हमारी कॉर्वेट ये चारों हैं कमोर्ता क्लास की, उनकी इस कमजोरी को बहुत जल्द और बहुत तेजी के साथ दूर किया जाएगा, जिससे ये पूरी ताकत के साथ समंदर में रहें और दुश्मनों के होश उड़ाती रहें। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आया है तो इसे लाइक करना ना भूलें और साथ ही दस लोगों के साथ इसे शेयर जरूर करें, क्योंकि जानकारी बांटने से ही बढ़ती है। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।